जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें हम लोग Boolean algebra का फर्स्ट फर्स्ट क्लास ये देखे थे, तो उसमें some important points of Boolean algebra बता रहे थे। उसमें थ्री पॉइंट तक बताए थे। फर्स्ट पॉइंट बताए थे binary decision, second point explain किए थे, सेकेंड पॉइंट आपका था लॉजिकल स्टेटमेंट और थर्ड पॉइंट था ट्रूथ वैल्यूज। तो बाइनरी डिसीजन में आप लोग को ये बताए थे कि बाइनरी डिसीजन जो होता है वो कोई भी डिसीजन आप लेते हो तो उसका रिजल्ट दो में कोई एक होता है, आइदर ट्रू और फॉल्स। तो उसमें लिखा हुआ था the decision which results into either true और false is called binary decision, ये बताए थे। लॉजिकल स्टेटमेंट क्या होता है? लॉजिकल स्टेटमेंट, कोई भी आप स्टेटमेंट के बारे में सोचते हो और उसका ट्रू के लिए और फॉल्स के लिए सोचते हो, उसको हम लोग लॉजिकल स्टेटमेंट बोलते हैं। ट्रूथ वैल्यूज ट्रू और फॉल्स को बोला जाता है, ये हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। आज की क्लास में हम लोग आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट आप देखोगे, फोर्थ पॉइंट क्या होगा ये समझना है। पॉइंट नंबर फोर, कलर चेंज कर लेते हैं। पॉइंट नंबर फोर, इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं logical variable. Logical variable, logical variable क्या होता है ये समझेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें दो पॉइंट होता है, देखो एक आपको वेरिएबल के बारे में जानना है और एक जानना है लॉजिकल वेरिएबल के बारे में। वेरिएबल क्या होता है, लॉजिकल वेरिएबल क्या होता है। एक्चुअली वेरिएबल अगर दोनों में नाम है तो दोनों का एक ही काम है, वैल्यू को स्टोर करना। जैसे आप मैथ्स में पढ़ते हो तो एक्स लेते हो, ए लेते हो, ये सब वेरिएबल है। ये सब में हम लोग वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। जैसे ए में टेन स्टोर किए, फिर इसे ए में आप चाहते हो कि नहीं ट्वेंटी स्टोर करे तो ट्वेंटी स्टोर कर सकते हो। मतलब ये है कि वेरिएबल हम लोग उसको बोलते हैं जिसका वैल्यू वेरी करता है। वेरी मीन्स होता है चेंज होना। जो वेरिएबल का वैल्यू चेंज होगा उसको हम लोग वेरिएबल बोलेंगे। मतलब जिसका वैल्यू वेरी करेगा उसको वेरिएबल बोलेंगे। देखो यहाँ पे ए का वैल्यू टेन है, ए का वैल्यू ट्वेंटी है, ए का वैल्यू थर्टी है, वैल्यू चेंज हो रहा है। ए में हम लोग तीन वैल्यू को स्टोर किए, और भी कर सकते हैं। और वेरिएबल का नाम कुछ भी ले सकते हैं, X Y A B P Q R, जो भी आपको मन है वो आप ले सकते हो। ये हुआ वेरिएबल। वेरिएबल में आप किसी भी तरह का वैल्यू स्टोर कर सकते हो, लेकिन हम लोग वेरिएबल नहीं पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं? Logical variable. लॉजिकल मीन्स होता है दो वैल्यू, लॉजिकल का मतलब होता है दो वैल्यू, लॉजिकल मतलब दो वैल्यू, एक जीरो और एक वन। मतलब लॉजिकल वेरिएबल उस वेरिएबल को बोलेंगे जो सिर्फ दो वैल्यू को स्टोर करेगा, वो जीरो को स्टोर करेगा या वन को स्टोर करेगा। जैसे आप ए लिए हो और ए में अगर जीरो स्टोर कर रहे हो या फिर आप ए में वन स्टोर कर रहे हो, तो ए जो आपका है ये लॉजिकल वेरिएबल है।
दो के अलावा आप अगर तीसरा वैल्यू ए में 20, 30, 40 स्टोर कर रहे हो तो वो लॉजिकल वेरिएबल नहीं है, वो वेरिएबल है। लॉजिकल वेरिएबल दो ही वैल्यू को स्टोर करता है, दो ही वैल्यू को अपने अंडर स्टोर करके रखता है, जिसको हम लोग लॉजिकल वेरिएबल बोलेंगे। कौन कौन सा वैल्यू? जीरो को और वन को। तो हम लोग इसमें क्या लिखेंगे कि एक वेरिएबल जो दो वैल्यू को रखेगा उसको हम लोग लॉजिकल वेरिएबल बोलेंगे। क्या क्या रखेगा? वो जीरो रखेगा या वन को रखेगा, उसको हम लोग लॉजिकल वेरिएबल बोलेंगे। अब Boolean algebra का क्लास चलेगा अभी, ठीक है। आप तो अभी क्लास को स्टार्ट किए हैं तो आप अभी से ही पूछ रहे हो सर कब तक क्लासेस चलेगी Boolean algebra का। ये अभी चलने दो क्लास, जब खत्म होगा तो हम आपको बता देंगे, उसके बाद सी प्लस प्लस स्टार्ट करेंगे। समझ में आया? तो आपको पढ़ने पे ध्यान देना है। अभी आपने ट्वेल्थ में इंटर किया है तो अभी आप अच्छे से पढ़िए, आराम से पढ़िए। आपको दो बार पढ़ाएँगे Computer Science, ठीक है, एक बार खत्म करके फिर से रिवीजन करवाएँगे, तो उसके लिए आपको नहीं सोचना है, ठीक है। तो देखो हम लोग इसमें क्या लिखेंगे, तो हम लोग इसमें ये लिखेंगे कि Boolean algebra होता क्या है ये समझना है, ठीक है। ये बच गया ना। देखो इसमें हम लोग ये लिखेंगे कि Boolean algebra जो है ये सॉरी लॉजिकल वेरिएबल, तो हम लोग ये लिखेंगे आ वेरिएबल, एक वेरिएबल जो that that can that can have have only only two values. कितने वैल्यूज को रखता है? दो वैल्यूज को रखता है, आइदर आइदर जीरो और वन, ये दोनों में किसी एक को स्टोर करेगा, उसको हम लोग क्या कहेंगे? Is called is called logical variable. इसको हम लोग लॉजिकल वेरिएबल बोलते हैं। पॉइंट आया समझ में? बहुत सिंपल लिखे हैं कि एक वेरिएबल जो रख सकता है, कैन मतलब सकना, हैव मतलब रखना, जो रख सकता है कितने वैल्यूज को? दो वैल्यूज को, टू वैल्यूज को, जीरो को या वन को, उसको हम लोग कौन सा वेरिएबल बोलेंगे? लॉजिकल वेरिएबल बोलेंगे। आ गया समझ में ये पॉइंट? क्लियर है? लॉजिकल वेरिएबल क्लियर है? समझ में आ गया कि वेरिएबल, एक वेरिएबल जो जो क्या करता है, जो रख सकता है कितने वैल्यूज को? दो वैल्यूज को, जीरो को या वन को, उसको हम लोग लॉजिकल वेरिएबल बोलेंगे। पहला point. Next number five, number five में है कंपाउंड स्टेटमेंट। कंपाउंड स्टेटमेंट किसको बोलेंगे? कंपाउंड स्टेटमेंट ये समझना है। कंपाउंड स्टेटमेंट होता क्या है? बहुत सिंपल है।
कंपाउंड स्टेटमेंट्स ये समझोगे। देखो कंपाउंड स्टेटमेंट में क्या होता है कि जो भी लॉजिकल स्टेटमेंट होता है उसको कंबाइंड किया जाता है लॉजिकल ऑपरेटर के द्वारा। लॉजिकल ऑपरेटर तीन होता है, बताएँगे आप लोगों को, एंड और नोट, ये तीनों आगे एक्सप्लेन करेंगे। और सी प्लस प्लस इलेवेंथ में बताए थे, लेकिन हम फिर पढ़ाएँगे। ट्वेल्थ में आपको एकदम बेसिक से पढ़ा रहे हैं, आपको टेंशन नहीं लेना है। बहुत स्टूडेंट सोच रहे हैं सर हमने तो इलेवेंथ नहीं पढ़ा तो कैसे समझ में आएगा, तो वो नहीं है। आपको, आपको इलेवेंथ अब छोड़ देना है, इलेवेंथ का एग्जाम हो गया, आपको इसमें कहीं भी दिक्कत नहीं होगा। आपको सारा पॉइंट, एक एक बेसिक पॉइंट, छोटा छोटा पॉइंट बताएँगे, आपको कहीं प्रॉब्लम होने नहीं देंगे। ऐसा आपको फील ही नहीं होगा कि हमने इलेवेंथ नहीं पढ़ा तो ये पॉइंट हमको नहीं आया समझ में। तो ये टेंशन नहीं लेना है, ये दिमाग से निकाल देना है, ठीक है। समझो, हम लोग पढ़ रहे हैं कंपाउंड स्टेटमेंट। कंपाउंड स्टेटमेंट क्या करता है, बहुत सारे लॉजिकल स्टेटमेंट्स को कंबाइंड करता है। कंबाइंड मतलब होता है मिलाना, मिलाता है। तो मिलाने के लिए कोई होना चाहिए, तो वो किसके हेल्प से मिलाता है, तो लॉजिकल ऑपरेटर के हेल्प से उसको कंबाइन करता है। समझ में आया? तो हम लोग इसमें ये लिखेंगे कि logical statements, logical statements, statements, logical statements can be, can be combined, जो कंबाइंड किया जाता है, मिलाया जा सकता है। कंबाइंड किसके हेल्प से, तो with the, with the help of, help of logical, logical operators. किसके हेल्प से कंबाइन करेगा, लॉजिकल ऑपरेटर्स के हेल्प से कंबाइन करेगा। लाइक, जैसे कि लाइक, लाइक एंड ऑपरेटर और ऑपरेटर एंड नोट ऑपरेटर, ये लॉजिकल ऑपरेटर है। ये इसके नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको एक्सप्लेन करेंगे कि ये होता क्या है, समझोगे। अगला पॉइंट, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, is called, is called compound statement, compound statement, इसको हम लोग कंपाउंड स्टेटमेंट बोलते हैं। पॉइंट आ गया समझ में, क्लियर है कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो आप इसमें देखोगे बहुत सिंपल लिखे हैं, लॉजिकल स्टेटमेंट कल के क्लास में बताए थे, बताए ये थे कि जो हम लोग ट्रू और फॉल्स के लिए जो डिटरमाइंड करते हैं उसको लॉजिकल स्टेटमेंट बोलते हैं। जैसे आप कोई काम कर दिए तो हम उसके बारे में सोचते हैं कि ये काम किए होते तो ये ऐसा होता, ऐसा नहीं किए होते तो ये नहीं होता। तो हम लोग जो सोचते हैं और जो जितने भी स्टेटमेंट को सोचते हैं उसको जो कंबाइन करते हैं किसके हेल्प से, लॉजिकल ऑपरेटर के हेल्प से, उसी को बोलते हैं कंपाउंड स्टेटमेंट। तो ये दो पॉइंट है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट पॉइंट समझने वाले हैं, टोटोलॉजी और फ्लैसी, ठीक है, फाइव नंबर, ये आ गया समझ में, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है five, six point, six number, six में है टोटोलॉजी, टोटोलॉजी, इसको अलग अलग लिखते, नहीं तो बहुत स्टूडेंट को नहीं आता समझ, अलग अलग लिख देते। टोटोलॉजी ये होता है। टोटोलॉजी होता क्या है ये हम लोग को समझना है। और एक होता है फ्लैसी, क्या होता है फ्लैसी, टोटोलॉजी होता है और फ्लैसी होता है, दोनों का मतलब हम लोग समझेंगे। सेवन नंबर फ्लैसी, फ्लैसी, ये दोनों का मतलब समझेंगे, टोटोलॉजी क्या होता है और फ्लैसी क्या होता है, ठीक है। अब आप इसमें समझोगे कि ये दोनों होता क्या है, ठीक। देखो टोटोलॉजी, अगर आप कुछ भी सोचते हो, कुछ भी सोच रहे हो, ठीक है, और आपका जो भी आप थिंकिंग माइंड में ला रहे हो उसका रिजल्ट हमेशा सही होता है। गलत भी सोचते हो तो सही होता है, सही भी सोचते हो तो भी सही होता है। मतलब आप जो भी सोच रहे हो वो सब काम सही हो जा रहा है, उसको टोटोलॉजी कहेंगे। मतलब जिसका रिजल्ट ऑलवेज ट्रू होगा, जो स्टेटमेंट का रिजल्ट हमेशा ट्रू होगा, कभी गलत नहीं होगा, उसको टोटोलॉजी बोलेंगे। और जिसका रिजल्ट हमेशा गलत होगा, जो आप सोच रहे हो वो हमेशा गलत हो रहा है, तो उसको हम लोग फ्लैसी बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे? फ्लैसी बोलेंगे। तो देखो बहुत स्टूडेंट कंफ्यूज कर जाता है टोटोलॉजी में और फ्लैसी में। इसमें आप समझोगे, इसमें हम लोग ये लिखेंगे कि अगर, अगर कोई भी स्टेटमेंट का रिजल्ट हमेशा ट्रू होगा तो उसको टोटोलॉजी बोलेंगे, और हमेशा फॉल्स होगा तो फ्लैसी बोलेंगे। तो एक ट्रिक देते हैं आपको, देखो टू से ट्रू होता है और टी से ट्रू होता है और टी से टोटोलॉजी होता है। टी से ट्रू, टी से टोटोलॉजी, मतलब टी से टोटोलॉजी तो टी से ट्रू, मतलब इसमें रिजल्ट हमेशा ट्रू होगा। एफ से फ्लैसी तो एफ से फॉल्स, मतलब इसका रिजल्ट हमेशा फॉल्स होगा। एक याद रखोगे तो दूसरा हमेशा याद रहेगा। एक, एक आप टोटोलॉजी अगर याद रखे हो तो ये फ्लैसी ऑफर में आपको मिल जाएगा, क्योंकि इसका सेम लाइन होगा, इसमें सिर्फ ट्रू लिखना है और वही ट्रू को इसमें फॉल्स कर देना है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी, भी आई है, ये आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा, वन मार्क्स में आएगा ये क्वेश्चन, इतना इंपॉर्टेंट है ये, वन मार्क्स में आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। जिस दिन नहीं आएगा ना उस दिन पढ़ाना छोड़ देंगे, ये गारंटी दे रहे हैं आप लोग को। ये हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएगा क्वेश्चन, टोटोलॉजी या फ्लैसी। तो एक याद रहेगा तो सेकेंड आप खुद से डिफाइन कर सकते हो। देखो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे कि अगर कोई भी लॉजिकल स्टेटमेंट का रिजल्ट हमेशा ट्रू होगा तो उसको हम लोग टोटोलॉजी कहेंगे। इफ, इफ यदि, यदि if the result, result of, of any, any, any logical, logical statement, स्टेटमेंट, स्टेटमेंट को एक्सप्रेशन भी बोलते हैं। लॉजिकल स्टेटमेंट या एक्सप्रेशन इज ऑलवेज, ऑलवेज मतलब हमेशा, ऑलवेज क्या होगा? ऑलवेज ट्रू, ट्रू होगा। तो Boolean algebra में ट्रू को वन से भी दिखाते हैं, ट्रू होगा या वन होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे? तो then it is, it is called, called tautology. उसको क्या कहेंगे? टोटोलॉजी कहेंगे। इसको अलग-अलग लिख देते हैं, ठीक है। उसको क्या कहेंगे? टोटोलॉजी, टोटोलॉजी ये कहेंगे। समझ में आया? तो ये है इसका थ्योरी, बहुत आसान है, आसान है ना। लिखा हुआ है सिंपल कि कोई भी logical statement, any logical statement का रिजल्ट क्या होगा? हमेशा, ऑलवेज मतलब हमेशा क्या होगा? ट्रू होगा, कभी गलत होगा ही नहीं। जो भी सोचो सब सही है, हमेशा रिजल्ट ट्रू होगा, उसको हम लोग टोटोलॉजी बोलेंगे। और इसका थ्योरी अगर लिखना है फ्लैसी का, ये लाइन सेम रहेगा, सिर्फ आपको ट्रू के जगह क्या करना है? फॉल्स। और फॉल्स का, फॉल्स को किससे दिखाते हैं? जीरो से। तो फॉल्स और जीरो मतलब आप ये लिखोगे इसमें फ्लैसी में, if the result of any logical statement और एक्सप्रेशन इज ऑलवेज फॉल्स, हमेशा फॉल्स होगा, किसमें लिखेंगे? फ्लैसी में। तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? टोटोलॉजी कहेंगे। समझ, ये सॉरी फ्लैसी कहेंगे। रिजल्ट अगर हमेशा फॉल्स होगा तो फ्लैसी कहेंगे। क्या आप लोग फ्लैसी का डेफिनेशन लिख लोगे? कमेंट करके बताइए जल्दी से, यस या नो। फ्लैसी का थ्योरी लिख पाओगे आप लोग? कमेंट करिए। करण, शाहिद, ठीक है, और भी है बहुत सारे स्टूडेंट हैं, कमेंट करो, लिख पाओगे आप लोग? यस यस, शाहिद कमेंट किया, यस सर लिख लेंगे, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। कुछ तो करना नहीं है, सिर्फ चेंज करना है, ये लाइन सेम टू सेम लिखना है और ट्रू के जगह क्या लिखना है? फॉल्स। मतलब एक याद करो तो एक ऑफर में मिल जाएगा। क्या समझ में आ गया थ्योरी आप लोगों को? क्लियर है? बहुत सिंपल लिखा हुआ है। अब हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, हाँ, वन के जगह जीरो होगा, ट्रू के जगह फॉल्स होगा, बस, और कहीं चेंज नहीं करना है। अब जो है, अब एक पॉइंट आप लोग को जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहे हैं, जो फिजिक्स में भी थ्री मार्क्स में आता है और कंप्यूटर में भी थ्री मार्क्स में आता है, दोनों जगह पे थ्री मार्क्स में आता है। तो आपको ये समझना है कि वो पॉइंट जो बता रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग सेवन तक क्लियर कर चुके, एट नंबर पॉइंट देखेंगे जिसका नाम है ट्रूथ टेबल। क्या नाम है? Truth table. ट्रूथ टेबल हम लोग किसको कहते हैं, ये लिख लोगे आप लोग, समझ में आ गया? नेक्स्ट, चलो अगला है अगला है ट्रूथ टेबल, चलो हम उसका भी लिख देते हैं, ठीक है, क्योंकि नोट्स अगर शेयर करोगे तो फिर प्रॉब्लम होगा। देखो, if the result of any, any result of any logical, logical statement, statement और एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन क्या होगा बोलो, हमेशा इज ऑलवेज, ऑलवेज फॉल्स। क्या होगा, फॉल्स होगा या फिर जीरो होगा, तब वो क्या कहलाएगा, then, then it is, it is called, called fallacy. तब उसको हम लोग क्या कहेंगे, फ्लैसी कहेंगे। Then it is called fallacy, fallacy ये बोलेंगे। समझ में आ गया स्टूडेंट? अभी यही ना समझा रहे थे, क्लियर है? ठीक है, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट। अब आते हैं एट नंबर पॉइंट पे। एट नंबर पॉइंट में हम लोग समझेंगे ट्रूथ टेबल। ये बहुत जरूरी है समझना। ट्रूथ टेबल हम लोग किसको कहते हैं ये जानना जरूरी है, ठीक है। ट्रूथ, ट्रूथ टेबल समझोगे। सबसे पहले तो स्टूडेंट को यह समझ में आना चाहिए कि टेबल किसको कहते हैं। तो टेबल जो होता है वो कॉम्बिनेशन होता है रोज और कॉलम्स का। Table is a combination of rows and columns. ये पॉइंट आ गया समझ में। अब इसमें एक नाम ऐड है ट्रूथ। तो ट्रूथ मतलब दो वैल्यू बताए थे, जीरो और वन। मतलब जो टेबल में दो ही वैल्यू रिप्रेजेंट किया जाएगा, जीरो और वन, उसके अलावा तीसरा वैल्यू नहीं होगा, उसको हम लोग ट्रूथ टेबल बोलेंगे। जैसे आपको एक टेबल बनाना है, आप एक टेबल बना रहे हो तो इसमें नंबर ऑफ रोज होगा इस तरह से, है ना, और नंबर ऑफ कॉलम्स होगा इस तरह से। अब ये टेबल है, अभी इसका नाम टेबल है, ये टेबल है। Table is a combination of rows and columns. Row और कॉलम को मिलाने से टेबल बनता है, ठीक है, ये टेबल है। अब इस रो और कॉलम में हम लोग वैल्यू रख रहे हैं। अगर आप इसमें दो ही वैल्यू रख रहे हो, सिर्फ जीरो वन को रख रहे हैं, देखो सिर्फ जीरो वन जीरो वन दिख रहा है, तो इसको हम लोग बोलेंगे ट्रूथ टेबल। इसको क्या बोलेंगे? Truth table. और अगर इसमें आप फाइव सिक्स सेवन एट कुछ भी रख रहे हो तो ये ट्रूथ टेबल नहीं है, ये सिर्फ टेबल है, ये ट्रूथ टेबल नहीं कहलाएगा। ट्रूथ टेबल उसी टेबल को बोलेंगे जिस टेबल में दो ही वैल्यू रिप्रेजेंट होगा, जीरो और वन। और जो टेबल में जीरो वन यूज हो रहा है उस टेबल में जो भी वेरिएबल लिखा रहेगा वो लॉजिकल वेरिएबल होगा। क्यों? क्योंकि लॉजिकल वेरिएबल दो ही वैल्यू को स्टोर करता है। तो अगर आप सारे जितना भी लॉजिकल वेरिएबल आप लिखे हो उसके सारे पॉसिबल वैल्यूज को अगर आप रिप्रेजेंट कर रहे हो, दिखा रहे हो, तो उसको हम लोग ट्रूथ टेबल कहेंगे। मतलब ट्रूथ टेबल एक टेबल होता है, truth table is a table. Truth table एक क्या होता है? टेबल होता है जो रिप्रेजेंट करता है, जो दिखाता है लॉजिकल वेरिएबल के सारे पॉसिबल वैल्यूज को। मतलब लॉजिकल वेरिएबल मतलब एक्स वाई जेड जो भी होगा उसका जितना भी तरह का वैल्यू होगा उसको ये रिप्रेजेंट करेगा, दिखाएगा। तो कितना तरह का होगा? दो ही वैल्यू होगा, जीरो होगा और वन होगा, क्योंकि हम लोग ट्रूथ टेबल पढ़ रहे हैं और ट्रूथ टेबल में दो ही वैल्यू रिप्रेजेंट किया जाता है। समझ में आया? ठीक है, अब आप इसमें समझोगे। और इसका फॉर्मूला होता है ट्रूथ टेबल का to the power N. N जो है वो नंबर ऑफ वेरिएबल्स को बताता है कि इस टेबल में कितना वेरिएबल यूज हुआ है, उसको ये रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो पहले हम थ्योरी इसका लिखते हैं, इसका डेफिनेशन लिखेंगे उसके बाद। ठीक है, इसमें आप समझोगे, देखो इसमें हम लोग ये लिखेंगे कि truth table, truth table is a, is a table. Truth table एक टेबल होता है जो दैट रिप्रेजेंट्स, जो दिखाता है, रिप्रेजेंट करता है, जो रिप्रेजेंट करता है, that represents, that represents all, all मतलब सारा, all the possible, possible values, values of, of logical variable, logical variables, सारे लॉजिकल वेरिएबल्स के पॉसिबल वैल्यूज को यह दिखाता है। इसको हम लोग ट्रूथ टेबल बोलते हैं। बहुत आसान है, ठीक है। ट्रूथ टेबल एक टेबल होता है जो रिप्रेजेंट करता है, दिखाता है लॉजिकल वेरिएबल्स के सारे पॉसिबल वैल्यूज को, मतलब जितना तरह का वैल्यू होगा सबको दिखाएगा। अब इसका फॉर्मूला होता है the, the basic, basic formula, formula of truth table, truth table is, is to the power n, ये होता है to the power n, where, जहां पर वेयर एन जो है, एन रिप्रेजेंट करता है, represents, represents, n represents number of, number of variables, ये नंबर ऑफ वेरिएबल्स को रिप्रेजेंट करता है, दिखाता है। ठीक है, तो ये इसका बेसिक थ्योरी हुआ। अगर आपको कोई भी ट्रूथ टेबल बनाना है तो ये फॉर्मूला आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, टू द पावर एन, जितना इसका नंबर ऑफ वेरिएबल्स होगा। आपका बेसिक थ्योरी है ये। अगर क्वेश्चन आता है व्हाट इज ट्रूथ टेबल, तो आप यहीं पे इसको लिखोगे, लेकिन अगर क्वेश्चन बनाने के लिए आ गया तो ये फॉर्मूला दिमाग में रखना पड़ेगा। अभी हम एग्जाम्पल भी इसका बता रहे हैं, ये थ्योरी क्लियर हो गया।
अब देखो एग्जाम्पल बता रहे ट्रुथ टेबल का, एग्जाम्पल को समझना। देखोगे इसमें एग्जाम्पल क्या होगा, तो एग्जाम्पल हम दो वेरिएबल का लेते हैं, टू वेरिएबल्स का आपको ट्रुथ टेबल बनाना है। कितने वेरिएबल्स का? दो वेरिएबल्स का बनाना है ट्रुथ टेबल। तो इसमें समझोगे आप इस तरह से बनाओगे, दो वेरिएबल आपको लेना है, ठीक है, एक ए लेना है और एक बी लेना है, दो, और हम दोनों को इंटू कर देते हैं। तो Boolean algebra में डॉट से इंटू होता है, A dot B, A dot B, ये हो गया। अब देखो इसका फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। फॉर्मूला क्या होता है? To the power N. N क्या रिप्रेजेंट करता है? नंबर ऑफ वेरिएबल्स को। तो बताओ यहां कितना वेरिएबल दिख रहा है? दो वेरिएबल दिख रहा है, ए और बी। तो नंबर ऑफ वेरिएबल कितना हुआ? टू हुआ। कितना हुआ? टू हुआ। तो बताओ टू के एन के जगह कितना पुट होगा? टू पुट होगा। तो क्या होगा? To the power N, to the power two होगा। एन के जगह टू पुट कर दिए क्योंकि हमारे पास दो वेरिएबल है, ए है और बी है, इसीलिए टू पुट किए। अब इसमें आ जाएगा कितना? टू पर पावर टू है तो फोर आ जाएगा, फोर आ गया। अब बताओ इस टेबल में दो ही वैल्यू रिप्रेजेंट होता है, एक जीरो और एक वन। तो जीरो वन को बाइनरी नंबर बोलते हैं। कौन सा नंबर बोलते हैं? बाइनरी नंबर। और बाइनरी नंबर का बेस कितना होता है? टू होता है, टू। ये जो रिजल्ट मेरा आया है फोर, इसको टू से डिवाइड करेंगे, जितना बाइनरी नंबर का बेस है उससे डिवाइड करेंगे, क्योंकि इस टेबल में सिर्फ जीरो वन आता है, बाइनरी नंबर आता है, इसीलिए तो इसको टू से डिवाइड कर देंगे। तो टू से डिवाइड कर देंगे तो टू आ जाएगा। टू किसके लिए हुआ? ए के लिए। मतलब ए के लिए टू हुआ। आपको बोला जा रहा है कि ए में दो बार जीरो लिखो, दो बार वन। पहले जीरो लिखना है, उसके बाद दो बार वन लिखना है। बोलोगे सर पहले जीरो क्यों लिखेंगे? क्योंकि बाइनरी नंबर के काउंटिंग में पहले जीरो आता है, बाद में वन आता है, इसीलिए। तो आपको क्या करना है, दो बार जीरो लिखना है और दो बार वन लिखना है, इसको सेपरेट कर दो। ये ए के लिए हुआ। अब ये, ये दो जब तक दो से भागा लगते रहेगा तब तक डिवाइड करेंगे, फिर से टू से डिवाइड करेंगे, कितना आएगा? वन। ये जो वन है ये किसके लिए हुआ? बी के लिए। बी के लिए मतलब बी में बोल रहा है वन आया है, इसलिए बी में ये बोला जा रहा है कि बी में एक बार जीरो लिखो और एक बार वन लिखो। तो बी में एक बार जीरो, एक बार वन, एक बार जीरो, एक बार वन, इस तरह से हम लोग लिखेंगे। समझ में आया? अब देखो, अब हम आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं, ये अभी स्टार्टिंग आपको बता रहे हैं ट्रुथ टेबल, इसलिए इतना आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है। आप जब एक्सपीरियंस हो जाओगे, बहुत सारा क्वेश्चन बनाने लगोगे, तो दो वेरिएबल दिखेगा तो आप डायरेक्ट, डायरेक्ट ये करना नहीं, आपको डायरेक्ट लिख देना है, दो बार जीरो, दो बार वन, एक बार जीरो, एक बार वन, ऐसे। तो आप बताओ, अब हम आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, कि हमारे पास तीन वेरिएबल है, ए बी सी, तीन वेरिएबल है, तो बताओ टू पर पावर थ्री होगा, होगा कि नहीं? तो टू को तीन बार इंटू करेंगे, थ्री टाइम्स इंटू करेंगे तो एट आएगा, एट को भागा देंगे दो से, चार आएगा, कितना आएगा? फोर आएगा, फोर। तो ए में चार बार जीरो, चार बार वन लिखेंगे, फिर उस फोर को टू से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा, ये बी के लिए होगा, तो बी में दो बार जीरो, दो बार वन, दो बार जीरो, दो बार वन, अल्टरनेटिव वे में लिखते रहेंगे। <coughs> उसके बाद फिर उस टू को टू से डिवाइड करेंगे, वन आएगा, तो सी में एक बार जीरो, एक बार वन, एक बार जीरो, एक बार वन, इस तरह से लिखेंगे। क्या तीन वाला बनेगा आप लोग से? हम टू का बता रहे तो थ्री का ट्रूथ टेबल आप लोग बना सकते हो, यस या नो कमेंट करके बताइए, सब कमेंट करेंगे, थ्री का बनेगा या नहीं बनेगा, थ्री वेरिएबल का ट्रूथ टेबल, क्योंकि हम क्वेश्चन देंगे आपको। ये पहला एग्जाम्पल हम बता रहे हैं, फर्स्ट एग्जाम्पल, सेकेंड आपको बता बनाना है खुद से, यस या नो कमेंट करो। एक्टिव हो ना आप लोग, थोड़ा एनर्जेटिक रहिए। हाँ यस सर बन जाएगा, हाँ शाहिद, शाहिद कमेंट किया यस सर बन जाएगा, थैंक यू शाहिद। और, और कोई, और कोई स्टूडेंट कमेंट करिए, बताइए। चलो इसमें आप देखोगे, देखो इसको इंटू करेंगे तो जीरो, ये जीरो जीरो वन, ये हो जाएगा वन। अब आप इसमें समझोगे कि इसमें सिर्फ जीरो वन दिख रहा है, कोई तीसरा वैल्यू नहीं दिख रहा, तो इसी को हम लोग बोलते क्या है, ट्रूथ टेबल। यही है हमारा ट्रूथ टेबल। समझ में आया? अगर तीन वेरिएबल का बनाना है तो आप डायरेक्ट बना सकते हो, नहीं भी लिखोगे फिर भी इस तरह से। तीन वेरिएबल का बता रहे, ए बी सी, और तीनों को इंटू करना है, A dot B dot C. ये बताओ आठ आएगा ना, तो ए में चार बार जीरो, ये फॉर्मूला से चार बार वन, ये लिख लेंगे। बी में दो बार जीरो, दो बार वन, दो बार जीरो, दो बार वन। सी में एक बार जीरो, एक बार वन, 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 ये हो गया। अब इसको इंटू करेंगे तो बताओ सब जीरो हो जाएगा, होगा कि नहीं? सब जीरो और लास्ट में एक वन, ऐसे बनेगा। कितने वेरिएबल्स का? थ्री वेरिएबल्स का। तो आपका फोर वेरिएबल देगा, फाइव वेरिएबल देगा, तो बना लोगे ट्रूथ टेबल। आप लोग के एग्जाम में थ्री वेरिएबल्स तक आता है ट्रूथ टेबल बनाने के लिए। ये ट्रूथ टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, लगभग आ, इसके आगे जितना पढ़ेंगे सब में ट्रूथ टेबल आपको बनाना है, तो ये आपको खुद से समझना है कि ये ट्रूथ टेबल बनता कैसे है। समझ में आ गया स्टूडेंट? तो आज हम लोग जो पॉइंट पढ़े वो देखो, पहला ये पढ़े हम लोग, फर्स्ट, फर्स्ट पढ़े टोटोलॉजी किसको कहते हैं, फ्लैसी किसको कहते हैं, इससे भी पहले भी पढ़े थे, देखो ये पढ़े थे।
लॉजिकल वेरिएबल, तो जो वेरिएबल दो वैल्यू को स्टोर करेगा, जीरो और वन को, उसको लॉजिकल वेरिएबल बोलेंगे। जो वेरिएबल दो ही वैल्यू को स्टोर करेगा, जीरो और वन को, उसको लॉजिकल वेरिएबल कहेंगे। Compound statement, logical statement combine किया जा सकता है किसके हेल्प से? लॉजिकल ऑपरेटर के हेल्प से, उसको हम लोग ये कंपाउंड स्टेटमेंट बोलते हैं। समझ में आया? उसके बाद टोटोलॉजी बताए कि किसी भी स्टेटमेंट, कोई भी लॉजिकल स्टेटमेंट का रिजल्ट हमेशा हमेशा क्या होगा? ट्रू होगा, उसको टोटोलॉजी कहेंगे, और हमेशा फॉल्स होगा उसको फ्लैशी कहेंगे। समझ में आया? नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या बताए? ट्रूथ टेबल। ट्रूथ टेबल एक टेबल होता है जो रिप्रेजेंट करता है लॉजिकल वेरिएबल के सारे पॉसिबल वैल्यूज को, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है to the power N. N जो है वो दिखाता है नंबर ऑफ वेरिएबल, मतलब वेरिएबल का संख्या कितना है वो बताता है। इसको बनाते कैसे हैं, तो इसका बेसिक फॉर्मूला बताए, इस तरह से इसको बनाते हैं। समझ में आ गया? आज के क्लास में किसी को दिक्कत है क्या? क्लियर है कॉन्सेप्ट? ठीक है, आज यहीं तक क्लास रखते हैं। और जो भी स्टूडेंट कोर्स को परचेज करना चाहते हैं वो जल्दी से जुड़ जाइए, ठीक है। आगे बहुत मजा आने वाला है, सारा अच्छे से बताया जाएगा आपको, जो भी पढ़ाया जाएगा, एमसीक्यू, पीडीएफ सब प्रॉपर तरीके से नोट्स आपके पास शेयर किया जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग जुड़ जाइए। यहाँ पे दोनों फैसिलिटी है, ऑनलाइन और ऑफलाइन। आपको जिस मोड में जोड़ना है, आ, जुड़ना है उसका कॉन्टैक्ट लिस्ट दिया हुआ है। उस अगर कोई भी दिक्कत होता है यहाँ से इसके और भी इंफॉर्मेशन आपको जानना है तो आप उस नंबर पे कॉल करिए और आप जुड़ जाइए, ठीक है। थैंक यू स्टूडेंट, आज यहीं तक क्लास रखते हैं, ठीक है।